हाई अबरीवन होप आप लोग जहां भी होंगे तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मौलाना आजाद कॉलेज का बारे में और मौलाना आजाद कॉलेज ने जो मौप अफ राउंड का डोक्मेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड अपडेट है फाइनली इन को आपको फोटो को भी प्याद की इस वेरिफिकेशन के लिए जाना पड़ेगा आपकि फॉर्मालिटी को पूरा करना पड़ेगा वह हम लोग जानते हैं ठीक है तो फीजकल वेरिफिकेशन के टाइम पर आपको डोकॉमेंट लेके जाना होता है कुछ औररिजिनल डोकुम मांगते हैं तो जो भी डोकुमेंट से रिलेटेड हैं हम लोग बात करेंगे जो भी आपके लिए कोर्स सवाइज जो भी टाइम दिया गया उसके बारे में जानकारे लेंगे तो आएए वन बाइवन जो भी इनफर्मेशन हैं हम लोग जानने की कोशिश करते हैं और वन भाइवन जो भी आपके लिए महत्रपूर्ण है वह जानते हैं कि अनगे भोल लगा है to document verification मंप और और ड्मिशन है 6 इननोंने बोला है कि यह inform inform किया जाता है जितने भी admission है मतलब जिदे भी इस्टूबेंट और admission उनका हुगा है माप और यहलु में भी कॉक्षिह lo leganiмस 치 बीने को्रेश शी जो नेक्स पेज में इसके बाद वाले सीडियोल तो थोड़ी दिर बात में बात करें गाए अब भी सबसे पहले डोकुमेंट से लेटेड नोग बात कर लेते हैं कि क्या कह लेकर जाना होगा तो सबसे पहला है एक लिए प्रिंट आप अप्लिकेशन फॉर एडमिशन डियूली सांड बाइड गए तो जो अप्लिकेशन फॉर में तो अप्लिकेशन फॉर्म क्या है कि आप वेस्ट बंगल सेंट्रलाइज पॉर्टल पे आप लोगिन करोगे वहां पर आपको डाउनलोड कर लेना है ठीक ह यह डिजिटली आपको नाम नहीं लिखना है अपने प्रिंट आउट क्लिक आलके ब्लू प्रिंट से अपना नाम लिख लिजेगा फॉर एक्जाम पॉल आपका शोहल आलम है तो शोहल आलम आप लिखिएगा जो भी आपका नाम हो एक्स वाई-जेट और आप लिख लिए दूसरा है कि the admission fee payments is received तो जो भी आपका payment आपने किया है वेश्ट बंगाल सेंटरलाइज एडमिशन पोर्टल पे तो आप पेमेंट सिलिप को भी डाउनलोड करो और डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट अप लिकाल के रॉक लो ठीक है वेश्ट बंगाल सेंटरलाइज रही में मिलेगा अब बात करते हैं क्लास तेंथ एडमिट काड़ आपको लेकर जाना पड़ेगा या मादविक के एग्जामिशन चर्टिफिकेट या बर्ट सर्टिफिकेट ठीक है यह लोग मतलब किसे लिए लेते हैं मतलब तो यह बहुत के लिए लेते हैं यानि डेट शुइआ हैं क्लास तेंथ एडमिट कारний है रख सकते हैं क्लास तेंथ का सटिफिकेट क्लिध कर रख लो इंक्त तो यह ध्यान सब्पार सटिफिकेट इस ब्रूफ ठीक है और और वन और पिस्फोटकोपी अब सेंच्ट सेंच्ट केसे लिए लिएगा जी रोक्स लिकालने के अब़ाद जैसा क्या करना है नीचे जहां पेश्में करने लगए नीचे देखना जहां पेश्मेश काले हूँ वहाँ भी आपन लिखना लिखना सेर्फ इटेश्टेट आ पना लिख लीज़ेगा जो से के मार्क सील और अपको लेखे जाना ऑर सेले टेस्टेट क्लास 12 सजोस ओरिजिनल लिखा तो buildर एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए तो आप रख लेना ठीक है यह दिया रहा कि जहां पर इफ एपलिकेबल लिखा गया है उसके बारे में तो देख सकतो तो यहां पर जहां पर इफ एपलिकेबल लिखा है ठीक है तो वो उनके लिए जो कैंड़िट अपलाई कि और सब्सक्राइब उनको लें जानाया चाहिए जो इएपलाई किया है न spinach चाहिए जो सेलफ एटेस्टेट फोटो कोपी चाहिए उनको ठीक है अगर आपने कैलकटा के इन्वसिटी के अंदर इससे पहले कभी रेजिस्टेशन आपने किया हुआ तो वह रेजिस्टेशन स्यू रेजिस्टेशन सर्टिफिकेट आता है आपको देना पड़ेगा ठीक है उसके बाद यह मतलब में लिए बहुत कौम स्टूरेंट के पास रहता है यह मतलब निवली एड्मिटेट इस्टूरेंट के लिए यह यह तो आपके लिए नहीं है जो और लिडी रेजिस्टर कर चुके हैं तो उनके लिए है उसके बाद माइग्रेशन सर्टिफिकेट ओरिजनल और से भीत चाहिए ठेल पर ठेश्टेट फोटो कोपी चाहिए ठीक है और बीपिल सर्टिफिकेट चाहिए अगर जो भी बीपिल से अप्लाई कि होंगे यानि बिलोग प्रोबर्टी लाइन से उनको चाहिए और इटेश्टर माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो वेस्ट बंकल के लवा बोट से हैं वो लोग लेते हैं अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा यह इंपोर्टेंट नोटिस दिया गया है पारेंट गार्जियर आप अलाओ टू इंट अट गॉलिज प्रीमिसेश अन्ट सीड्वल डट पैरेंट और गार्जियर अलाओड नहीं है ठीक है जो भी कारण से नहीं जाते हैं तो आपने ईपसरी को उप्रेज цвет किभी और आपके आयोगожно कई टी सब्स्केस्ता उप सकते हैं करने और विजा आप तो लोग देखेंगा एक प्लिकांद फॉम पे तो मतलब अगर आप नहीं जा पा रहे हो कोसिश करो अपी जाओ इन-पने आप आपने उनको आप बोल सकते हो ठीक है वह सकते आपको वेरिफिकेसन कर वां देंगा अब आते हैं लोग जो भी date courses वाई हम लोग बात कर लेते हैं टाइमिंग की बारे में बात कर क Lust लेते हैं room floor peso ढीक है तो यह ढखिए जो भी आपका time slot तिया गया जो भी date दिया गया जो भी room number दिया गई जो भी floor दियाimento धहीं पर ही जाना है जो भी लोग को जासकता हूं कि तो नहीं आप नहीं जा सकते हो जो आपका course का जब आपका verification का दिया गया उसी time slot में आपको जाना है उसी date में आपको जाना है यहां तक clear हो चुकिए अब हम लोग बात करते हैं 3rd September को देख सकतो courses कौन-कौन courses वाले को जाना है botany, physics, chemistry, mathematics, aesthetics, microbiology, biology, biology, biology जाएंगे ठीक है रूम नंबर, department में सारे candidate जाएंगे ठीक है अब देख लीजें इनको floor ground है जैसे botany, physics का ground है, chemistry का second floor है, mathematics का second NX building है, aesthetics का second NX building है, microbiology का fourth NX building है ठीक है और geology का department first floor है और timing रहेगा सारे जितने भी courses से 3rd September को verification होना है 11 a.m. to 1 p.m. ठीक है, यहाँ पर आपको सामने दिख रहा है, आप 4 September को देख लीजें, उर्दू honors, English honors, commerce, जो become honors जिनों ने भी अपलाई की है और sociology honors, उनको जाना है, department में, जैसे उर्दू, English वालों को first floor, commerce sociology वालों के लिए second floor, 11 a.m. to 1 p.m. ठीक है, तो आप 4 September को अपना course देखो, आप बात कर लेते हैं, 5 September के दिन, तो 5 September के दिन, देख सकता है, philosophy, Arabic, major and MDC, बेंगोली, Persian, major and MDC वाले जाएंगे, स्टाफ रूम में, first floor, 2 p.m. to 4 p.m. में जाके इनको verification करवाना है, और last है, 6 September, political science honors, economics honors, history honors, Islamic history and culture, Sanskrit honors, इनको जाना है, स्टाफ रूम में, first floor, 1 p.m. to 3 p.m. ठीक है, तो 6 तारिक तो, यानि, 3rd of September से आपका start हो रहा है, और 6 September तक आपका physical verification complete हो जाएगा, ठीक है, जिनका भी admission कॉलेज में, आप जाके अपना physical verification करवा लो, जो document मैंने बताया, वो document आप ready कर लो, और उसको आपको लिखे जाना इलाज में, self attested, one self attested आपको रखना पड़ेगा, ठीक है, जो भी मैंने बताया, तो वही जैसे कि आप print out लिकालना, original पे कभी भी आप मत करना, उसका Gerox आपको जहां पर दिखे, self attested लिखना, और नीचे अपना नाम लिखना, पूरा नाम लिखना, यही नहीं की shortcut मार दो, ठीक है, पूरा ना, ठीक है, तो ऐसा कर देना, तो चलिए यही था, बाकी यहां पर end हो जाता है, ठीक है, तो फिर मिलते हैं अलग वीडियो में, जहां आपे भी confusion आ रहा है, आप हमसे जुरूर पूसकते हो, तक तक के लिए बाय टेक केर और ख्यार रखे अपना,